देश में किसानों का क्रिशी कानूनों के विरोध में आंदोलन जारी है इसी बीच राजस्थान के पूर्व मंत्री, बीजेपी नेता और सैनिक कल्यान बोर्ड के अध्यक्ष रहे प्रेम सिंग बाजोर पर जान लेवा हमला हुआ है हर्याना बोर्डर पर आंदोलन कर रहे कई किसान संक्चनों ने पूर्विधायक का रास्ता रोक कर हमला कर दिया कपड़े फाड़े और साथ ही उनकी गाड़ी के शीशे भी तोड़ दिये इस दौरान उनके साथ ड्राइवर मनोज सिंग और पिये छोटेलाल मौजूद था मेरे वी मेरे कपड़े तकार भाड़ दिये लाठियों की दोच्यारी दार उदर उसके अबारे इस प्रकार का जो खाम कर रहे है मैं समयता हूं ये बहुत गड़त है और अक्षासन को इस पर हमल करना चीए त्याना करना चीए कि इस प्रकार राश्ते चलते लोगों को फू अदर डालना चीए दरसल जैपुर से दिल्ली जा रहे प्रेम सिंग बाजोर का राजस्तान हर्याना बॉर्डर पर बैठे किसानों ने विरोध किया जिसके बाद बीजेपी नेता और किसानों की बीच बहस हो गई इसी दोरान उनकी गाड़ी पर हमला कर दिया गया उनके साथ मार्पीट कर उनके कपड़े तक फार दिये गए हालाकि किसानों ने मार्पीट से इंकार किया है लेकिन खुद बाजोर ने किसानों के खिलाफ एफ़यार दर्श करा दिया है इसी दिए एफ़यार दिया है झाल झाल